हेलो साथियों, जय हिंद। मेरा नाम है anil jadon और आप सभी लोगों का स्वागत है open study परिवार में। जैसा कि आप लोगों को पता है, अगर नहीं पता तो अभी पता चल रहा है, SSC CHSL 2021 की आंसर की आ गई। अगर आप लोगों ने भी पेपर दिया है तो जाकर के आंसर की चेक कर लो। और कैसे चेक करोगे ये आप लोगों को पता ही है, जनरली नहीं पता तो मैं बता दे रहा हूँ। कहाँ प्रॉब्लम हो सकती है ये भी बताऊंगा। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जाकर के गूगल पे वेबसाइट पे जाना है ssc की पर, और जैसे ही वहाँ जाओगे तो आपको ऐसी नोटिफिकेशन मिल जाएगा ऊपर ही यहाँ पर। तो ये आप लोगों का नोटिफिकेशन आया ssc की तरफ से, यहाँ पर लिखा है, इसको पहले तो अच्छे से पढ़ लेना। प्रॉब्लम कहाँ होगी ये भी बता दूंगा और प्रॉब्लम कहाँ हो रही है कुछ स्टूडेंट्स को वो भी बता दूंगा। सबसे पहले तो tier 1 combined higher secondary level 10+2 examination 2021 was conducted by the commission. 24 मई से लेकर 10 जून तक जो पेपर हुए थे आप लोगों के chsl के, उनकी आंसर की आ गई है। प्रॉब्लम कहाँ हो सकती है, दो चीजें। पहली बात तो ये जो आंसर की है आप लोगों की 22/6/2022 8 बजे से लेकर के, अब से लेकर के 8 बजे से लेकर के 27/6/2022 8 बजे तक रहेगी, यानी कि 5 दिन का आपके पास टाइम है, 5 दिन तक ही अवेलेबल रहेगी, उसके बाद आंसर की हट जाएगी। इसके चलते एक प्रॉब्लम जो आप लोगों की चल रही है कि सर आंसर की तो आ गई है, कुछ लोगों को देखो नोटिफिकेशन दोपहर को ही मिल गया था, लोगों को बता दिया गया, लेकिन वो लोग यहाँ पर इसी पे लिंक दे रखा है, ऐसी नोटिफिकेशन नीचे जाओगे तो ये आपका लिंक दे रखा है। जैसे लिंक पर क्लिक करोगे आप लोगों के पास ये आपका ओपन हो जाएगा, जहां पर आप अपनी आईडी, यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के अपना जो भी आंसर की है वो चेक कर सकते हैं, कौन सा क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, दूसरी चीज जो आप लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी वो तो आपको पता चल गया कि लिंक ओपन नहीं हो रही थी। लिंक ओपन इसीलिए नहीं हो रही थी भाई, लिंक ओपन क्यों नहीं हो रही थी, क्योंकि ये 8 बजे ही अपलोड होगी। ठीक है, 8 बजे से, तो 8 बजे से जो है लिंक ओपन होना शुरू हुआ है, इससे पहले ही कुछ लोगों को पता चल गया था। तो ठीक है, एक चीज तो ये थी। दूसरी चीज ये है कि ये 5 दिन के बाद हट जाएगी, तो जल्दी से आप लोग चेक कर लीजिएगा और जितने भी लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं उनको भी बता दीजिएगा। एक और चीज का विशेष ध्यान रखना, जैसे आप लोगों को लगता है कि आपका कोई क्वेश्चन गलत है, मतलब सही है और उसका आंसर गलत दे रखा है ssc में, तो आप लोग दिमाग लगाना शुरू कर देते हैं। आप अपनी गलती नहीं मानते हैं, कमीशन अपनी गलती नहीं मानता कभी-कभी, तो आप अपना दिमाग एक्स्ट्रा मत लगाना, जितना लगाना है उतना ही लगाना। अगर आपको लगता है कि सच में कोई क्वेश्चन गलत है, उसका आंसर गलत दे रखा है और पूरी तरह से कॉन्फिडेंट हो, तो सबसे पहले तो अपने टीचर से ही कंसल्ट कर लेना कि सर मुझे इस क्वेश्चन में डाउट है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि ऐसा, तो अपनी तरफ से जो है एक्स्ट्रा दिमाग मत लगाना। ठीक है, अपने टीचर से, जितने भी टीचर से आप लोग पढ़ते हैं उनसे कंसल्ट कर लेना कि ये टीचर जो क्वेश्चन है इसका आंसर ये है और ये सही है या गलत है, तब जाके चैलेंज करना। चैलेंज करोगे तो 100 रुपये आपको देने पड़ेंगे, ठीक है, किसी भी क्वेश्चन को।
तो यही चीज़ है कि आप अपनी मर्जी से क्वेश्चन का आंसर वहाँ पर सही हो और आप अपनी गलतियों को छुपाने के लिए भी चैलेंज मत कर देना। एक तो सौ रुपये जाएंगे ही, साथ के साथ फिर क्या ही फ़ायदा, वो चले ही जाएँ, उसका कोई फ़ायदा ना हो। तो एक चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि चैलेंज करने से पहले कंसल्ट करना है, और दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि जल्द से जल्द जो है आप लोग इन्हीं पाँच दिनों के अंदर चेक कर लेना। और दूसरी चीज़ जो आप लोगों की सुबह से प्रॉब्लम हो रही है दोपहर से, जिनको पता चल गया था दोपहर को ही कि आंसर की आ गई है, लेकिन वो इस पर क्लिक कर रहे थे, ओपन नहीं हो रहा था, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक, और सभी लोग अपनी चीज़ें बताएं कि आप लोगों के कितने आंसर सही हैं, कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही करे हैं, कितने गलत करे हैं। चीज़ों को शेयर करने के लिए आप लोगों के पास हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है ये, अगर नहीं भी है तो आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। कोई भी कॉन्टैक्ट, किसी भी तरह की बातें अगर आप लोगों को यहाँ पर शेयर करनी है, seven three five one seven zero six eight eight three, ठीक है, ये कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इस पर जानकारी ले सकते हैं और जीत दे भी सकते हैं, ठीक है। जो कुछ भी आप लोगों को शेयर करना है कैन शेयर, और अपनी चीज़ें ज़रूर शेयर किया करो अगर आप लोग डेली पढ़ते हो, क्योंकि सुबह से कई सारे लोगों के मैसेज भी आए हैं कि सर आंसर की आएगी, कब आएगी, आ गई है, और कुछ लोगों ने अभी दो चार छः मैसेज किए भी हैं, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, मिलते हैं रेगुलर क्लासेस में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।